हेलो फ्रेंट्स आप सबका स्वागत है हमारे कुकरी शो इंडियन फुट फ्लिक्स में मैं प्यू जाना मिश्रा आप सब के लिए एक न्यू रेसिपी लेखर आएँ जिसका नाम है क्रिस्पी चिकन लेक फ्राई हेलो फ्रेंट्स आज मैं बनाने जारी हो क्रिस्पी चिकन लेक फ्राई क्रिस्पी चिकन लेक फ्राई बनाने के लिए हमें किन-किन सामगरियों का इस्तमाल करना है आईए देखते हैं मैंने दो लेक पिस लिया हुआ है जिसमें मैंने कट लगा दिया है ताकि जब हम मैरिनेट करें तो मसाले अच्छे से अंदर तक जाए तो ये मैंने दो लेकपिस लिया हुआ है एक अंडा, नामक, लाल मिर्ज पाउडर, गरम मसाला, काली मिर्ज पाउडर, चाट मसाला, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, अधरक लहसुन का पेस्ट, दही, कटाहरा धनिया, कॉन फ्लार पाउडर और चावल काटा तो अब हम मैरिनेट करेंगे, मैरिनेट करने के लिए हमें एक बाउल चाहिए, एक बाउल लेंगे, और ये चिकन लेकपिस जो है, जो कि मैंने बीट से, देखिए मैंने चाकू से कट मारा है अब हम मैरिनेट करने के लिए वन बाई वान मसाला आड़ करेंगे तो सबसे पहले मैं अंडालूंगी दही नमक स्वाद अनुसार लाल मिर्ज पाउडर गरम मसाला काली मिर्ज पाउडर चाट मसाला हल्दी पाउडर जीरा पाउडर अब हमें अधरक लैसुन का पेस्ट लेना है थोड़ा सा ये ओट्स इस तरीके से आप स्प्रिंकल कर सकते हैं थोड़ा सा कॉन फ्लार पाउडर चावल काटा हमने अच्छे से इससे मिक्स किया है और इसे मारिनेट करना है ये देखिए मैंने मारिनेट कर दिया है अच्छे से और इसे मैं एक घंटे के लिए इसे साइड में रख दूँगी और इसके बाद मैं इसे डी फ्राइ करूँगी अब तेल काफी गरम हो चुका है और जो मैंने मारिनेट करने के लिए रखा हुआ था एक घंटे के लिए फ्रिज में वो रेडी हो चुका है और अब मैं इस लेग पीस को अच्छे से डी फ्राइ कर लूँगी यह देखिए मैंने दूसरा पीस भी तेल में डाल दिया है यह हमारा जो क्रिस्पी चिकन लेग फ्राइ है यह बिलकुल केफ सी स्टाइल में बनेगा यह देखिए हमारा चिकन कफी अच्छे से पक चुका है और यह गोल्डन ब्राउन हो चुका है यह देखिए हमारा क्रिस्पी चिकन लेग फ्राइ रेडी हो चुका है और इसका जो कलर है बहुत ही प्यारा आया है और इसे चलनी से सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी तेल अच्छे से निकाल के इस तरीके से यह हम सर्विंग प्लेट में इस तरीके से निकाल लेंगे देखिए कितना प्यारा लग रहा है और यह मैंने चूले पे बनाया है इसलिए इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा यह देखिए मेरा क्रिस्पी चिकन लेग फ्राइड रेडी हो चुका है देखिए यह गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी बना है आई बेट यह के एफ सी से भी काफी गुना अच्छा बना है विकज मैं अल्रेडी बनाती हूँ तो आभी ट्राइ कीजिएगा घर पे अब मैं चली खाने चलिए बाई फॉन आउ